Hello friends, good morning, welcome to my channel. मैं हूं अनुभा और आज सैटरडे है तो मैं lunch की थाली प्रिपेयर कर रही हूँ। तो खाने में बहुत सिंपल खाना रखा है आज मैंने, तो मैं बना रही हूँ सिंपल सी louki ki sabji और उसके साथ हम एक आम की चटनी बनाएंगे। और यहाँ पर मैं टमाटर को कट नहीं कर रही हूँ, तो टमाटर को मैं फटाफट से जल्दी से एकदम चॉप करे ले रही हूँ, क्योंकि आज गर्मी बहुत ज़्यादा है तो सबका मन था कि कुछ बहुत सिंपल सा हल्का फुल्का खाना बनाएं। तो लौकी रखी हुई थी, तो लौकी से ज़्यादा <laughs> सिंपल और क्या हो सकता है, तो लौकी ही बना रहे हैं। वैसे लौकी तो शायद ही है कि किसी को बहुत पसंद होती हो, लेकिन मुझे तो नहीं है पसंद। जब मैं छोटी थी तो मैं बिल्कुल भी लौकी नहीं खाती थी, मैं सिर्फ आलू खाती थी और आलू खाती थी और टमाटर थोड़ा बहुत खा लेती, बाकी मैं बहुत ज़्यादा कोई सब्ज़ी नहीं खाती। हाँ, भिंडी खाती थी, भिंडी तो शायद सारे बच्चे खाते हैं, मुझे ऐसा लगता है। तो यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है पैन में। कभी-कभी कोई कोई सब्ज़ी मस्टर्ड ऑयल की अच्छी लगती है, तो मैं आ, लौकी मस्टर्ड ऑयल की खाती हूँ, तो मस्टर्ड ऑयल की मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। अब हम इसमें थोड़े से जीरे और थोड़ी सी राई दाने डालेंगे। तो राई दाने मैंने बिल्कुल ज़रा से डाले हैं, क्योंकि राई दाने मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं डाल रही हूँ। बाकी लौकी के साथ राई दाने का मतलब इतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन थोड़े से राई दाने डाल देंगे और जीरे डाल देंगे। जैसे जीरा राई चटक जाएगा तो हम इसमें जो हमारे बारीक चॉप किए हुए टमाटर हैं वो डाल देंगे। आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोग लौकी के साथ क्या कॉम्बिनेशन खाते हैं, मतलब louki ki sabji है, रोटी है, दाल राइस है, इसके अलावा आप लौकी को किस चीज़ के साथ खाना पसंद करते हैं। कई लोगों को लौकी पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। वैसे जैसे हमारे यहाँ पूजा हुआ करती थी तो सात्विक खाना बना करता था, तो कई बार जैसे लौकी के लौकी बनती थी, लौकी के अलावा कई बार कद्दू भी बनता था और भिंडी बनती थी। वैसे कद्दू और लौकी बिना प्याज और लहसुन वाली जो सब्जियां बनती थी उसमें मम्मी लौकी भी बना दिया करती थी। लौकी के साथ पूड़ी भी बहुत अच्छी लगती है। बस थोड़ी सी लौकी जो होनी चाहिए वो बहुत एकदम टेस्टी होनी चाहिए। आजकल लौकी बहुत अच्छी कई बार नहीं भी आती है, तो जैसे कि कड़ी रहती है तो आप उसे थोड़ा सा कुकर में एक सीटी दे के उबाल सकते हैं, इससे लौकी थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी और आपको बनाने में आसान रहेगा। मुझे कुकर वाली लौकी भी बहुत अच्छी लगती है, मम्मी मेरी कई बार बनाती थी तो मुझे वो लौकी भी बहुत अच्छी लगती है, उसको मैं राइस के साथ खाती हूँ। वैसे louki ki sabji मुझे चपाती के साथ अच्छी नहीं लगती है, आ, मुझे राइस के साथ ही अच्छी लगती है। तो इसमें मैंने थोड़े से मसाले ऐड कर दिए हैं, जैसे धनिया पत्ती और कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया, सूखा धनिया, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और एक मैंने छोटा सा हरा मिर्च भी इसमें डाल दिया और बिल्कुल मैंने ज़रा सा आधा चम्मच इसमें गरम मसाला ऐड किया है और हम नमक भी ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद टमाटर को बहुत देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है लौकी के साथ कि आप टमाटर को पंद्रह मिनट तक कुक करें, ऐसा कुछ नहीं। आप एक दो मिनट से अच्छे से मिक्स कर दें और कुक कर लें। इसके बाद जो हमारी लौकी है बारीक कटी हुई लौकी को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ मैं थोड़ी सी लौकी बचा ले रही हूँ। लौकी ज़्यादा थी चार लोगों के हिसाब से तो मैं थोड़ी सी लौकी बचाने के बाद इसे मैं या तो सांभर में यूज़ कर लूँगी या फिर मैं लौकी के थोड़ा सा इसे ग्रेट करके हल्के से इसके कोफ्ते बना लूँगी, बिल्कुल ज़रा से शाम को खाने के लिए। तो देखते हैं क्या बनाते हैं। और इसे अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ा सा बिल्कुल ज़रा सा पानी ऐड करेंगे जिससे कि ये जल्दी कुक हो जाए, क्योंकि ये लौकी सॉफ्ट थी तो ज़्यादा पकने में टाइम नहीं लगेगा। तो हम इसके साथ इसमें मिला देंगे थोड़ा सा पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा ना डालें क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा एकदम तरी वाली लौकी नहीं बनानी है। तो मैंने देखा आधे कप के लगभग इसमें पानी मिलाया है। खाने में बहुत टेस्टी लगती है, आप यकीन मानिए। अभी हम इसको मिला देंगे चारों तरफ से और मिलाने के बाद हम लौकी को ढक्कन लगा के पकाएंगे जिससे कि ये फटाफट से एकदम कुक हो जाए। तो मैं क्या करूँगी कि इसमें ढक्कन लगाने के बाद थोड़ी सी बारीक हरी धनिया भी इसमें ऐड करूँगी। तो धनिया को हम धो लेंगे और धो के हम धनिया को एकदम बारीक कट कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ सामान था तो कुछ सामान हम आ, मतलब खाना बनाने में तो हो ही जाता है, तो वो सामान थोड़ा सा सेट करेंगे दाएं बाएं। तो जब आप हरा धनिया पकाते टाइम पे डालते हैं तो उसमें भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी का। आ, मुझे आ, पकाने के जब हम किसी सब्ज़ी को कुक कर लेते हैं या दाल कुक कर लेते हैं तो उसके बाद तो हम ऊपर से हरा धनिया गार्निश करते ही हैं, लेकिन अगर आप बहुत अच्छा टेस्ट चाहते हो सब्ज़ी का या बेटर टेस्ट चाहते हो तो आप थोड़ा सा धनिया सब्ज़ी के पकते टाइम पे डाल दें, इससे भी सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। ये पहले मैं नहीं डालती थी, लेकिन मैंने जब से डालना शुरू किया तो ये मुझे बहुत टेस्टी लगा और बहुत अच्छा इससे फ्लेवर भी आता है सब्ज़ी का, एकदम फ्रेश फ्लेवर आता है सब्जियों में। अब हम क्या करेंगे कि इसके साथ मैं आम की चटनी बना रही हूँ। तो आम की चटनी बनाने के लिए मैंने धनिया, पुदीना और हरा मिर्च लिया है और कच्चा आम लिया है। तो धनिया, पुदीना और आम को हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे। तो पुदीना मैं बहुत ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ कि आप पुदीना ज़्यादा डाल दिया और धनिया कम, ऐसा नहीं कर रही हूँ मैं। पुदीना मैं बिल्कुल ज़रा सा डाल रही हूँ, आप देख सकते होंगे कि थोड़े से छोटे से पत्ते मैं डाल रही हूँ। तो अब इसके बाद ना हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से धो लेंगे, साफ़ कर लेंगे और आम को हम छील लेंगे। तो आम की चटनी ना दो तीन तरीके से बनती है घर में। एक प्याज डाल के भी बनती है और एक कूट के भी बनती है। कई बार ना हमारे घर में आम की चटनी ना मम्मी सिलबट्टे पे बनाया करती थी, तो वो चटनी भी बहुत अच्छी लगती है। लेकिन वो चटनी ना प्याज के साथ बनती थी और मम्मी क्या करती थी, हरे लाल मिर्च की जगह लाल वाला जो लाल मिर्च होता है, हरे मिर्च की जगह लाल सूखा वाला मिर्च होता है ना, उसको डालती थी, तो उससे बहुत यमी लगती थी वो चटनी।
अब ये देखिए, इसको आम को हम छील लेंगे और आम छीलने के बाद हम इसको कट कर लेंगे और इसकी जो गुठली होगी वो फेंक देंगे। अच्छा एक बात और, हमारे यहाँ ना मम्मी जो आम का जब अचार डालती थी ना तो अचार डालते टाइम पे जो उसकी गुठली होती थी ना मतलब उसके अंदर जो वो सॉफ्ट पार्ट रहता था, उसका भी मम्मी अचार डाल देती थी। मतलब वो अलग से थोड़ा सा निकाल के डाल देती थी, वो भी बहुत टेस्टी लगता था। अब मुझे याद आता है बचपन में मैं नहीं खाती थी, लेकिन जब मैं जैसे जैसे बड़ी हुई तो वो मुझे अच्छा लगने लगा। तो वो भी अगर आप आम का अचार डाल रहे हो तो उसको भी आप एक बार ट्राई कर सकते हैं अचार के साथ, वो भी काफ़ी टेस्टी लगता है। अब हमने क्या किया है कि इसमें हम थोड़े मसाले ऐड करेंगे तो मैं इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड कर रही हूँ, नमक ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा बिल्कुल मैं इसमें काला नमक डालूँगी। अगर आप मिक्सर में पीस रहे हैं तो आप एकदम बारीक भी चटनी पीस सकते हैं और थोड़ी सी हल्की सी दरदरी भी पीस सकते हैं। अगर आप दरदरी पीस रहे हो तो इसके साथ आप एक बार प्याज को ज़रूर ऐड करें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं बिना प्याज का आज खाना बना रही हूँ, बहुत सिंपल खाना। सो हम इसे पीस लेंगे। पीसने के बाद <clears throat> चटनी हम हमारी तैयार हो जाएगी। और इसके बाद जो हमारी थाली है उसमें बहुत आज आ, मतलब सिर्फ सब्जी और रोटी, चटनी और थोड़े से राइस। दाल आज मैंने नहीं बनाई है, दाल खाने का किसी का मन नहीं था। तो ये देखिए चटनी हमारी पिस गई है। और अब हम इसमें क्या करेंगे, बिल्कुल ज़रा सा पानी डालेंगे। चटनी हल्की सी दरदरी थी। और इसके बाद हम आ, जो सब्जी है, अब सब्जी देखेंगे हमारी सब्जी कहाँ तक पहुँची। तो सब्जी हमारी लगभग लगभग सेवेंटी एट्टी परसेंट कुक हो गई है। एक बार बीच बीच में सब्जी को हमेशा चलाते जाएं और मीडियम फ्लेम पे सब्जी को कुक करें, मीडियम टू लो फ्लेम पे। इससे सब्जी पक पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन सब्जी अच्छे से पक जाती है और जलती नहीं है। कि कई बार क्या होता है कि गैस का फ्लेम फुल रहता है तो तले से सब्जियां जल जाती हैं, तो ऐसा ना करें, हमेशा मीडियम टू लो फ्लेम पर सब्जी को कुक करें। चटनी को हम एक डिब्बे में ट्रांसफ़र कर लेंगे और चटनी निकाल लेंगे। जैसे चटनी बच जाए तो आप उसे फ्रिज में भी रख सकते हैं, तो दूसरे दिन भी आप खा सकते हैं। लेकिन फ्रिज में रखने के बाद ना जो फ्रेश चटनी का टेस्ट रहता है वैसा टेस्ट नहीं रहता है। तो मैं तो हमेशा कोशिश यही करती हूँ कि जैसे जो आम की चटनी है या टमाटर की चटनी है उसे फ्रेश ही यूज़ करें हम लोग। तो ये लौकी को मैंने डिब्बे में भर के रख दिया है और इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी, जिससे कि गर्मियाँ हैं तो थोड़ा सा फ्रेश रहेगी। और अब हम इसे क्लीन कर लेंगे हमारा जो प्लेटफॉर्म है, क्योंकि खाना बनाते बनाते गंदा हो जाता है काफ़ी। और इसके साथ ही जो हमारी सब्जी है वो भी लगभग लगभग कुक हो गई है। तो सब्जी का ढक्कन हटा के हम देखेंगे, देखिए एकदम पक गई है सब्जी। और अब हम इसमें जो बारीक कटा हुआ हरा धनिया है वो मिलाएंगे।
आप मुझे प्लीज़ बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आप कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं। आ, कोशिश करूँगी कि आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी ला सकूँ। I hope आपको ये आ, आज की थाली पसंद आई होगी। तो अब हम इसमें फ्रेश कोरिएंडर मिक्स कर देंगे और इसके बाद अब मैं कोरिएंडर को मिक्स नहीं करूँगी, थोड़ा देर रख के और इसे ढक के रख देंगे जिससे कि इसका फ्लेवर अच्छे से आए। अब मैं थाली लगाऊँगी तो थाली में मैंने रखी हुई है आज louki ki sabji, प्याज लच्छे वाली और आम की चटनी, पापड़, रोटी और ये मिर्च है सूखी वाली और राइस रखे हुए हैं। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी।